फर्स्ट कोश्चन है 12.2 तुरिजय खंड यह सेक्टर ओफ एरिया जब हम इसे पूछेगा तो पाई आर स्क्वार ठीटा वाई तीन्सों साथ फॉर्मुला लगाना है हमें यह एक इसके एरिये का फॉर्मुला निकल जाता है इतने का और सर्क्यूंफ्रेंस जब होता है तू की लंबाई या लेंद्ध अप आर्क पूछी जाए तो टू पाई आर ठीटा वाई तीन्सों साथ हमें फॉर्मुला लगाना है फॉर्स्ट कोश्चन है इसका के रेडियस हमें छे दी है और ठीटा हमें साथ दिया है एरिया अप सेक्टर हमें निकालना है फॉर्मुला सब पता है पाई यार स्कॉर्स टीटा पर टीन्सों साथ पाई की बेल्यू आर हमें यह सिक्स इसक्वार है तो हमने दो बार लिग दिया और ठीटा साथ है नीचे तीन्सों साथ है जाएगा ऐसे कैंसल कर देंगे वन वाई सेक्स यह और यह ठीक है जो बच्चा हम उसका इंट सेंटीमेटर दी है यह पूरी सरक्यूंफरेंश इसकी लेंथ यहां से यहां तक 22 सेंटीमेटर में दिया हुआ है चतुर्थांस का छेथफल निकालना है चतुर्थांस मतलब क्वाड्रेंट हमें सिर्फ इसके एक चोथा हिससे का छेथफल निकालना है यह वाला इसका निक ता कितना हो गा है सबको पता है को हुआ हो जाएगा को हमारा एंहें लगी हादा को हमारा ने क्ली क्ल शाएगा ऐसल मोगहीं हमें रिजिय मालेंगे रिज्जय यहां आद्म यहां से जो सिर्कैंश मतलब परीदी क्या होती है तो पाई आर जो हमें 22 cm दिया गया है अब यहां से हम आर निकालते हैं तो 22 अपॉन तो पाई हो जाएगा यह इंटू में तो नीचे डिवाइड में जाएगी आप चाहो तो इसकी वेली भी रख सकते हो ठीक है रख देते हैं कितना हो जाएगा 22 अपॉन में 7 आएगा और यह 7 कहां जाएगा 7 ऊपर चला जाएगा 22 से 22 कैंसल हो जाएगा 7 अपॉन 2 इसकी डिवाइड से जाएगी हम पॉइंट में आंसर लाना हो तो 3.5 भी लिख सकते हैं ठीक है उससे कोई प्रॉब्म नहीं होगा अब हमें एक एरिया और निकालना है चत्रो थांस का 6 तरफल फॉर्मूला वही रहेगा पाई या स्कॉाय ठीटा बटे 306 पाई कितना 22 अपॉन 7 रेडियस किती है 7 वाइट 2 हम लेंगे ठीक है सेविन वाइट 2 सेविन वाइट 2 और ठीटा केता बना है 90 डेगरी का और यह एक चुन टीन सुसाथ जैसे हम डिवाइट कर देंगे तो एक सुवन वाइट 4 हो जाएगा टारेक्ट वाइट 4 भी लिख सकते थे क्योंकि हमसे यह कहा गया था कॉर्डेंट का एरिया कॉर्डेंट क्या होता है वन फॉर्थ पार्ट ऑफ सर्क्ल मतलब एक चोथा हिस्सा वन वाइट फॉर्फ भी कर सकते हैं टू से टू भी कैंसल हो जाएगा गाएगा आप जो बच्चा है हम उसका अन्टू कर लेते हैं अब सेवन लेविन ओ जाएगा सेवन सेवेटी सेवन आपवन में ए ट ठीक है 77 upon 8 cm 3rd question है इसका एक घड़ी है घड़ी की मिनिट की सुई उन्होंनों बोला 14 cm लंबी है मतलब इस ब्रत का यह जो घड़ी की सुई जो भूम रही है जो सरकल बन रहा है घड़ी की सुई की तरज्या है यह मतलब उस ब्रत की तरज्या है हम क्या मानेंगे कि सुल्यूसन में जो तरज्या दिये वो जो तरज्या दिये वो 14 cm है घड़ी की सुई मतलब वो तरज्या है ब्रत की अब उन्हें यह कहा कि इस सुई द्वारा पांच मिनिट में यहां तक आने में कितना एरिया कवर किया है यह हमें बताना है तो यह बताना पड़ेगा ठीटा कितना है हमारा जो पांच मिनिट में जो घड़ी की सुई गोमती है यहां से यहां तक तो कितने डिगरी का एंगल उसने बनाया यहां से यहां तक में उसकितने डिगरी का एंगल बना है यह हमें बताना है ठीक है तो हम क्या लिखेंगे घड़ी की सुई द्वारा बनाया गया कौन पांच मिनिट में पांच मिनिट में ठीक है अब यह देखना कैसे निकलेगा यह पूरा अगा घड़ी की सुई पूरी भूमती चारों तरफ भूम जाती बारा से बारा पर आ जाती तो 360 डिग्री एक पॉन बनता लेकिन 360 पूरा नहीं भूम रहा है वो भूम रहा है सिर्फ इसका बारवा हिस्सा कितने पार्ट है इसमें एक दो तीन चार पांच छे साथ ताट नौर दस क्यार आप बारा हिस्से है ना घड़ी के तो बस सिर्फ एक हिस्सा तो घूमा इतना तो 360 के बारा हिस्से हो जाएंगी कितना हो जाएक बारा की छक्तिती टेदी एंगल हमारा बन जाएगा एंगल इस मेडवाय मिनिट हैंड मिनिट हैंड एंड पाइब मिनिट हैंड एंड फाइब मिनिट ठीक है पांच मिनिट में घड़ी की सुई दवारा मिनिट की सुई दवारा बनाया गया कौन तो मिनिट की सुई दवारा बनाया गया छेथपल कितना होगा दा एरिया ओफ एरिया दा एरिया मेडवाय मेडवाय मिनिट हैंड इन फाइब मिनिट घड़ी की मिनिट की सुई दवारा बनाया गया छेथपल पांच मिनिट में बना शेथपल मतलब हमसे सिर्फ वही बुचा है एरिया ओफ सेक्टर क्या होगा एरिया ओफ सेक्टर पाई यार इसक्वाय ठीटा वाई 360 का फोर्मुला पाई की बेल्यू 22 अपॉन 7 आर हमें पता है कितनी है 14 सेंटिमीटर दो बाल लिख देंगे स्क्वायर है और ठीटा कितना बंदा है 30 डिगरी का नीची 366 है कैंसल कर देंगे यह जाएगा बारा वन वाई 12 और हम एक कांगों करते हैं 7 से इसको कैंसल करते हैं 2 टाइम टू से इसको कैंसल करते हैं 6 टाइम ठीक और कुछ और भी कार देते हैं 2 से यह 11 टाइम हो जाएगा 2 से यह 3 टाइम हो जाएगा और क्या कट रहा है 11 और 14 अपन में 3 जो बचा हम बो लिख लेते हैं इसका इंट्टू कर देंगे तो 451 अपन 3 सेंटी मीटर इसको का अंसर आ जाएगा जाएगा